सो हेलो दोस्तों अगर आपका भी बजट 20,000 रुपीज है और आप उसमें एक ऐसा लैप्टॉप चाहते हो जिसमें कि आप ओफिस के काम कर सको या फिर अगर आप एक स्टुडेंट हो तो आपको वहाँ पर सीमलेस पर्फॉर्मेंस देखने को मिले एजुकेशन पर्पस के लिए आपको एक लैप्टॉप चाहिए या फिर अगर आपको एक ऐसा लैप्टॉप चाहिए जो कि ट्रैविलिंग के लिए काफे जादा पर्फेक्ट हो इंफॉर्म डिसीजन ले पाएंगे कि आपके लिए आपकी बजेट में आपकी रिक्वाइर्मेंट के इसाप से कौन सा एक लैप्टॉप बैश्ट रहेगा शुरू करते हैं आज की वीडियो को सो दोस्तों सबसे पहले में बात करता हूं अगर बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में इसमें आपको 14.1 इंच का एक HD स्क्रीन मिलता है एंटी रिफ्लेक्टिव डिस्प्ले के साथ में आता है तो इस डेफिनिटल यहां पर डिस्प्ले क्वालिटी आपको काफी अच्छी देखने को मिलती है एड दिस प्राइस पॉइंट वैल अगर हम बात करता हूं प्रोसेसर के बारे में इसमें आपको इंटल का सैलेरॉं इसली कर सकते हैं लैक फ्री स्मूद यहां पर एक्स्पिरियंस आपको देखने को मिलेगा साथी में अगर आप बात करता हूं रैम एंट स्टोरेज के बारे में इसमें आपको 4GB की DDR4 RAM देखने को मिलती है साथी में 64GB की built-in storage दी गई है साथ में यहां पर इसमें आप 1TB त आता है pre-loaded window 10 pro operating system के साथ में वैल यह जो laptop है बहुत ही thin and lightweight design के साथ में आता है अगर बात कलते हैं बैटरी लाइफ के बारे में इसमें आपको 8 घंटे की battery backup देखने को मिलती है जहां पर कि आप uninterrupted यहां पर activities कर सकते हैं पूरे दिन अगर आप बात कलता हूं इसके action features के बा season touchpad मिलता है durable and compact build quality के साथ में आता है तो 20,000 के price point में definitely यह एक अच्छी deal रहने वाली है यहां पर आपको काफी सारे options देखने को मिल जाते हैं काफी सारे अच्छे features हैं तो आप इसकी तरफ definitely जा सकते हैं इस वाले laptop प्लस जितने भी laptop में आपको बताऊंगा सभी की best while link आपक attachable keyboard के साथ में यानि कि आप इसको as a tablet भी use कर सकते हो जी हां इसका जो display है वो एक touchscreen display के साथ में आता है जहां पर कि इसमें आपको 11.6 inch का एक full HD IPS touchscreen display मिलता है तो definitely यह एक बहुत ही बड़ा X-factor निकल का रहाता है इस laptop में वैल यह जो laptop है इसमें आपको मिलता है Intel का processor साथ ही मे Intel का UHD graphics card देखने को मिल जाता है जिससे कि आप lag free and smooth यहां पर काम कर सकते हैं आपको कोई भी काम करना हो बहुत ही smoothly यहां पर चलने वाला है इस वाली laptop में आपको window 10 home edition का एक operating system देखने को मिलता है जिसकी मदद से यहां पर आप multiple task को perform कर सकते हैं वैल अगर बात करते हैं battery life के अगर आपको entertainment enjoy करना हो तो आप घंटों तक इस laptop पर कर सकते हो वैल यह जो laptop है आता है बहुत सारे ports के साथ में भी so definitely आप इसमें multiple devices को भी connect कर सकते हैं furthermore आप इसमें photos क्लिक कर सकते हैं videos मना सकते हैं even though आप video calls भी attend कर सकते हैं because इसमें twin front and rear में एक web camera भी देखने को मिल जाता ह है so definitely आप इसकी तरब जा सकते हो अगर आपको एक ऐसा laptop चीए जो आपको एक tablet और laptop दोनों का ही काम करें and performance जो हो वहां पर भी आपको कोई भी compromise ना करना पड़े तो definitely यह laptop आपके लिए है अभी मैं बढ़ता हूँ अपने last but not the least Lenovo का Chromebook 14E so दोस्तों अगर आप एक student हो तो definitely म मैं आपको यह एक Chromebook recommend करता हूँ because यह जो Chromebook है बहुत ही ज्यादा lightweight है portable है रज्ट है and productivity के लिए बहुत ही कमाल का रहने वाला है यह जो Chromebook है आता है drop resistance design के साथ में साथ ही में water resistance keyboard भी आपको देखने को मिल जाता है so definitely यह एक बहुत ही बाड़ा plus point निकल कर आता है प्रोसेसर क के उपर में आप जितने भी multitasking है या फिर student के जितने भी काम है अगर आपको video call attend करनी हो अगर आपको web browsing करनी हो email चेक करने हो तो आप सारे काम यहां पर कर सकते हैं memory and storage की बात करें तो इसमें आपको 4GB की DDR4 RAM देखने को मिलती है और साथ ही में 64GB की eMMC system board memory आपको देखने को म इसे कि मैंने बताया यहां पर यह एक student friendly design के साथ में आता है तो यह जो Chromebook है यहां पर इसमें आपको front facing camera मिलता है 720p का एक HD camera है display की अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपको 14 inch का full HD plus IPS screen वाला display देखने को मिल जाता है काफी सारे ports के साथ में यह available है साथ ही में यह जो notebook computer है यह आपको offer करता है 10 घंटे तक की battery life तो अगर आप एक student हो तो definitely एक charge में आप पूरे दिन यहां पर सीख सकते हो पढ़ाई कर सकते हो और बहुत सारे टास्क को perform कर सकते हो उसी के साथ में इसमें आपको एक G Suite एक productivity tool देखने को मिलता है जो कि definitely education purpose से बहुत ही कमाल का रहने वाला है यह students को allow करता है कि वो अपनी जो information है जो अपना data है वो share कर सकते हैं बहुत ही seamlessly securely साथी में यहां पर आपको Google Classroom and popular education apps देखने को मिल जाते हैं जिसे कि जो digital education है आज के टाइम पे वह बहुत ही ज्यादा accessible है enjoyable है manageable है तो definitely अगर आप एक student हो तो मैं आपको यह Chromebook recommend करता हूँ this one is for you and students के लिए definitely बहुत ही एक अच्छा Chromebook है आप इसकी तरब भी definitely जा सकते हैं और आज की इस वाली लिश्ट में मेरे पास यह तीन laptops थे जो की अलग-अलग category में है now I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि आपके budget में कौन सा एक laptop fit बैठता है आपकी requirement के इसाप से still अगर आपकी कोई भी doubt है या फिर कोई भी suggestion है वीडिय गुद बाइ और आपकी और यरसेव